का दोस्तों मेरे यूटीब चनल गूरुआहबा अपको सफवागति आई आज हम जानेंगे इनियमिया के बारे में इनियमिया क्या है इसके किया कारण ही और अधीधिक बेदिशन के बारे में बताऊंगा तो एनियमिया मतलब हमारे सरीर में रख्त की कमी होना और रख्त की कमी जो होती हो क्या कारण से होती है तो पहले बता हूँ आपको कि रख्त कैसे बनता है हमाँ सरी में तो हमाइसे में जो रख्त बनता हूँ तीन से बनता है WBC, RBC और Platelet जो RBC से ही Hemoglobin का निर्मान होता है और Hemoglobin का निर्मान RBC करती है अब RBC बनाने का काम Iron करता है तो जो main blood का production है वो Iron करता है तो Iron जो है RBC का निर्मान करती है लेकिन जो Hemoglobin है वो फेपड़े उसे Oxygen लेकर रखते में Oxygen पहुचाता है कौन? Hemoglobin जो है फेपड़ों से Oxygen लेकर हमारे रखते तक Oxygen पहुचाने का काम करता है इसलिए हमारे सरीर में Iron की कमी हो जाती है और Iron की कमी के करान ही हमारे सरीर में Hemoglobin की कमी हो जाती है एजबी की कमी होने के कारण हमाई सरीर में वीकनेस आ जाती है कमजूरी हो जाती है इस प्रिकारता तो इसके लक्षन क्या क्या है अगर आपके सरीर में एनिमिया है या रखतिक कमी है तो आपके क्या लक्षन प्रिकठों में इससे चक्कराना थकान होना तोचा के नीचे पील स्ट्रिया पढ़ जाना यह तेलीआ को ठंडा पढ़ना तापमान बढ़ जाना यह तर्मी लख्षन है तो बहुत से होते हैं मैं तो तीन कारण इसके ब्लड का लॉस हो जाना और आर भी सी का प्रोपर निर्मान नहों क्या है या जो आरबी सी का वह टूड़ याती है तो यह भी इसके कारण हो सकते हैं यह पाइल्स में ब्लेडिंग बहुत ज्यादा हो जाती है इंटेस्टाइन में अलसर हो जाते हैं यह इसके कारण है अब इसके लिए मैं आपको कुछ मेडिशन बताता हूं कि आगर अपने सरीज में जो आइरेन की कमी है आइरेन के कारण ही WBC WC से हमाउलोबिन तो आपको में वर्ग क्या है आइरेन की पूर्तिकन्ना आइरेन के ले सकते हैं जिससे आपके सरीर में जो रख्ट की कमी है वो पूरी हो जाएगी अब आपके साथ में आपको थोड़ा सा डाइट का मेंटेन रखेंगे तो आपको यह कमी नहीं होगी जैसे आप आइरेन के लिए आप पालक खाईये को चुकंदर लीजिए अनार लीजिए औ और थोड़ा सा गुड़ भी ले सकते हैं यह सारी चीज के अगर आपके खाने डाइट में मेंटेन रखेंगे प्रोपरली तो आपके सरीर में कभी खुन की कमी नहीं होगी तो आप प्लीज यह साथ खानी की चीजों का विद्यान रखें और अगर मेरा वीडियो आपको Namaskar Dosto